Bismillahirrahmanirrahim. Today we shall discuss about electrical quadrupole moment of nucleus. Last lectures के अंदर हमने मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट के बारे में पढ़ा था, यानी ये हमारे पास Quadrupole Moment है, हमने पीछे डाइपोल मोमेंट के बारे में पढ़ा था, लेकिन वो जो डाइपोल मोमेंट था that was magnetic dipole moment. हमने कहा था कि एक चार्ज पार्टिकल जब मूव कर रहा होता है तो उसके अंदर एक एंड उसका जो है वो मैग्नेट का नॉर्थ पोल बन जाता है, दूसरा एंड साउथ पोल बन जाता है, यानी वो पार्टिकल एक टिनी मैग्नेट के तौर पे बिहेव करता है। और उसका जो फिर स्ट्रेंथ थी उसको हमने मेजर किया था in terms of magnetic dipole moment. और उसके पैरेलल इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म में हमारे पास एक चीज़ आती है इलेक्ट्रिक डाइपोल, जिसमें हम कहते हैं कि जब इक्वल और अपोजिट चार्जेस जो हैं स्पेसिफिक डिस्टेंस पे हों तो इलेक्ट्रिक डाइपोल बनता है, यानी एक साइड पे नेट पॉजिटिव चार्ज है और दूसरी साइड पे उसी मैग्नीट्यूड का जो है वो नेगेटिव चार्ज है, तो वहाँ पे इलेक्ट्रिक डाइपोल बनता है। अब न्यूक्लियस के अंदर इलेक्ट्रिक डाइपोल जो है वो नहीं बनता, क्योंकि हमें पता है कि न्यूक्लियस के अंदर सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव चार्ज है, लेकिन इलेक्ट्रिकल क्वाड्रोपोल जो है उसका कॉन्सेप्ट न्यूक्लियस के अंदर अराइज होता है। तो आज हम न्यूक्लियस के लिए इलेक्ट्रिकल Quadrupole Moment को डिस्कस करेंगे। सो इलेक्ट्रिकल क्वाड्रोपोल क्या है? A charge distribution that produces an electric field equivalent to that produced by two electric dipoles whose dipole moments have the same magnitude but point in opposite direction and which are separated from each other by small distance. Quadro का वर्ड हमें पता है वहाँ पे आता है जब हम चार चीज़ों की बात करते हैं, यानी डाइपोल वहाँ पे था जहाँ पे दो पोल्स बन रहे थे, एक साइड पे नेट पॉजिटिव चार्ज होता था, एक साइड पे नेट नेगेटिव चार्ज होता था। और क्वाड्रो मीन्स के हमारे पास कोई ऐसी अरेंजमेंट है जिसके चार एंड्स होंगे। सो हम कहते हैं कि क्वाड्रोपोल कब बनता है, इलेक्ट्रिसिटी के अंदर भी क्वाड्रोपोल कब बनता है, जब दो इक्वल और ऑपोजिट डाइपोल जो हैं वो अरेंज हो, यानी एक डाइपोल है मतलब एक साइड पे पॉजिटिव चार्ज, एक साइड पे नेट नेगेटिव चार्ज है, और उसी किस्म का एक और डाइपोल है लेकिन उसकी डायरेक्शन पहले डाइपोल की डायरेक्शन के ऑपोजिट है, ठीक है। यानी पहले डाइपोल की डायरेक्शन अगर लेफ्ट टू राइट है तो हमारे पास जो दूसरा डाइपोल होगा उसकी डायरेक्शन राइट टू लेफ्ट होगी। तो जहाँ पे भी दो इक्वल और ऑपोजिट जो है वो डाइपोल एग्जिस्ट करें तो उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रिकल क्वाड्रोपोल। और उस क्वाड्रोपोल का अपना एक इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, क्योंकि हमें पता है जहाँ भी चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगी उसके गिर्द एक इलेक्ट्रिकल फील्ड भी प्रेजेंट होगा। सो, उस किस्म, इस किस्म की जो अरेंजमेंट है कि दो डाइपोल अगर प्रेजेंट हो और वो एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में हो तो वो एक दूसरे का इफेक्ट कैंसिल आउट नहीं करते हैं, बल्कि एक नेट जो है हमारे पास इलेक्ट्रिकल फील्ड वहाँ पे एग्जिस्ट करता है। सो, जहाँ पे भी हमारे पास अब न्यूक्लियस के अंदर क्या है, हमने कहा कि चूँकि वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज वहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, तो डाइपोल का कॉन्सेप्ट अराइज नहीं होता। तो फिर क्वेश्चन माइंड में आता है कि वहाँ पे क्वाड्रोपोल किस तरह से आ जाता है, यानी दो इक्वल और ऑपोजिट डाइपोल कहाँ से आ जाते हैं, कहाँ से आ जाते हैं। तो उसको जो है ये डेफिनेशन क्लियर कर रही है कि हमारे पास ज़रूरी नहीं है कि एग्जैक्टली क्वाड्रोपोल ही हो, कि हमारे पास न्यूक्लियस के अंदर भी एक इलेक्ट्रिक फील्ड उस तरह से अराइज होता है, यानी न्यूक्लियस के अंदर जो भी चार्ज है उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह का हो जाता है जैसा कि हमारे पास एक क्वाड्रोपोल का होता है। सो इसलिए हम उसको कहते हैं कि न्यूक्लियस के अंदर भी जो है वो Quadrupole Moment एग्जिस्ट करता है। यानी जिस किस्म का इलेक्ट्रिक फील्ड, जिस तरह किस्म का पोटेंशियल, या जिस तरह जिस तरह का इफेक्ट जो है वो एक क्वाड्रोपोल प्रोड्यूस करता है, हमारा जो न्यूक्लियस है वो भी उसी तरह से बिहेव कर रहा होता है। उसका भी वैसा ही इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, उतनी ही फील्ड स्ट्रेंथ होती है, उतना ही पोटेंशियल होता है, यानी वो सारा इफेक्ट उसी किस्म का होता है जिस तरह का आपका एक क्वाड्रोपोल के अंदर होता है। सो हम कहते हैं कि एक ऐसी चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, that produces an electric field, जो कि ऐसा इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा करे equivalence to that produced by two dipoles whose dipole moments have the mag-, same magnitude but point in opposite direction, यानी ऐसे डायपोल्स के जैसा मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा करे जो कि मैग्नीट्यूड में सेम हो और डायरेक्शन में एक दूसरे के ऑपोजिट हो, ठीक है, और एक स्मॉल डिस्टेंस से हमने उन दोनों को सेपरेट आउट किया हो। तो अगर एग्जैक्टली वहाँ पे डायपोल दो इक्वल और अपोजिट पड़े हुए हैं तब भी एक क्वाड्रोपोल बनता है, और अगर एग्जैक्टली वहाँ पे दो डाइपोल ना हो लेकिन चार्ज इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हुआ हुआ हो कि उसका इफेक्ट भी डाइपोल के जैसा हो, तो उसको भी हम क्वाड्रोपोल का नाम दे सकते हैं। What is electric quadrupole moment? The nuclear electric quadrupole moment is a parameter which describes the effective shape of the ellipsoid of nuclear charge distribution. अब न्यूक्लियस के अंदर जो इलेक्ट्रिक क्वाड्रोपोल का कॉन्सेप्ट आता है ये तब आता है जब आपका न्यूक्लियस स्फेरिकल शेप से डेविएट करता है, यानी जब तक वो बिल्कुल स्फेरिकल है, चार्ज जो है बिल्कुल सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है पूरे स्फीयर के अंदर या पूरे सर्कल के अंदर एक जैसा डिस्ट्रीब्यूट है, सिमेट्रिकल है, तो तब तक वहाँ पे ना तो डायपोल एग्जिस्ट करता है, यानी ना दो एंड्स बनते हैं और ना चार एंड्स की तरह हमारे पास किसी किस्म का क्वाड्रोपोल आता है। लेकिन जैसे ही न्यूक्लियस अपने स्फेरिकल शेप से डेविएट करता है, आपका जो चार्ज है वो साइडों पे निकलना यानी स्फेरिकल शेप बनाना छोड़ दे बल्कि स्फेरिकल सिमेट्री से डेविएट कर जाए, साइडों पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, तो उस केस में फिर हमारे पास जो है वो क्वाड्रोपोल का कॉन्सेप्ट आता है। तो जब हम बात करते हैं कि Quadrupole Moment से क्या मुराद है, तो लाइक, अ, डायपोल मोमेंट जिस तरह वो हमें डायपोल की स्ट्रेंथ बताता था, चार्ज को हम उनकी डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर देते थे, तो यहाँ पे जो Quadrupole Moment होगा उसका भी उसी किस्म का फार्मूला होगा, हम उसको कैलकुलेट करेंगे, लेकिन एक्चुअली ये हमें क्या बता रहा होगा, it would describe the effective shape of the ellipsoid of nuclear charge distribution. यानी एलिप्सॉइड आपका जो न्यूक्लियस है वो स्फेरिकल शेप से डेविएट करके एक इलिप्टिकल शेप बना देगा। हम कोई स्पेसिफिक बाउंड्री तो ऑलरेडी नहीं है, यानी ऐसा नहीं है कि इस तरह बाउंड्री बनी हुई है सर्कुलर शेप की और उसके अंदर चार्ज हमारा इकट्ठा हुआ है, बस ये है कि चार्ज यहाँ पे प्रोटॉन है, यहाँ पे प्रोटॉन है, यहाँ पे प्रोटॉन है, और वो इस तरह से पड़े हुए हैं वहाँ पे कि हमें देखने में वो एक स्फीयर जो है वो नज़र आता है। तो वही अगर आपके चार्जेस जो हैं वो इस स्फेरिकल शेप से डेविएट करके थोड़ी एलिप्टिकल शेप बना देते हैं तो हम कहेंगे कि ये स्फेरिकल शेप से डेविएट कर गया।
अब वो जो एलिप्सॉइडल शेप है, यानी कितना उसने डेविएट किया है, वो चीज़ हमें जो है वो Quadrupole Moment की वैल्यूज़ बताती हैं, ठीक है। सो न्यूक्लियस के अंदर जब हम Quadrupole Moment की बात करते हैं तो एक्चुअली हम ये मेजर कर रहे होते हैं कि हमारा जो न्यूक्लियस है वो अपनी स्फेरिकल शेप से कितना हटा है, कितना उसने स्फेरिकल शेप से डेविएट किया है और अब वो एलिप्टिकल शेप में आ गया है। The atomic nuclei in their ground state do not possess electric dipole moment. हमारे पास जो न्यूक्लियस होता है अपनी ग्राउंड स्टेट में, यानी नॉर्मली उसमें डायपोल मोमेंट नहीं होता। और यहाँ पे इलेक्ट्रिकल डायपोल मोमेंट की बात हो रही है, यानी जो दो इक्वल और अपोजिट चार्जेस से बनता है। इलेक्ट्रिकल डायपोल मोमेंट न्यूक्लियस में नहीं होता, मैग्नेटिक डायपोल होता है, ठीक है। सो इलेक्ट्रिकल डायपोल एग्जिस्ट नहीं करता, लेकिन जो उसका डिपार्चर होता है चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का स्फेरिकल सिमेट्री से, यानी आपका जो चार्ज है जब वो स्फेरिकल शेप को छोड़कर एलिप्टिकल में आता है तो it give rise to electrical Quadrupole Moment, यानी इलेक्ट्रिकल डायपोल मोमेंट नहीं होता लेकिन इलेक्ट्रिकल Quadrupole Moment एग्जिस्ट करता है। If a nucleus has finite quadrupole moment, it means its charge distribution is elliptical instead of spherical. तो अगर एक फाइनाइट मीन्स एक स्पेसिफिक वैल्यू है उसके Quadrupole Moment की, that means आपका जो न्यूक्लियस है वो स्फेरिकल नहीं है बल्कि एलिप्टिकल है, ठीक है। Spherical nuclei has zero Quadrupole Moment, कि आपका जो स्फेरिकल न्यूक्लियस होता है उसका dipole, sorry Quadrupole Moment zero होगा। यानी अभी हम एक फार्मूला जो है वो सेटअप करेंगे Quadrupole Moment के लिए और उसकी मदद से हम किसी भी न्यूक्लियस के लिए Quadrupole Moment कैलकुलेट कर पाएंगे। तो अगर Quadrupole Moment ज़ीरो आता है किसी भी न्यूक्लियस के लिए, that means उसकी शेप स्फेरिकल है, और अगर क्वाड्रुपोल की कोई ना कोई वैल्यू आती है ज़ीरो के अलावा तो then हम कहेंगे कि हमारा जो न्यूक्लियस है उसकी शेप स्फेरिकल नहीं है। अब यहाँ पे आप देखें कि ये हमारे पास लेट से ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, तो ये एक बल्क की फॉर्म में इकट्ठे होते हैं। ऑलरेडी मैंने ये चीज़ बता दी, ऐसा नहीं होता कि एक लाइन बाहर लगी हुई है, हमने सर्कल दायरा बनाया हुआ है, उसके अंदर हमने प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है वो जमा किए हुए हैं, बल्कि वो खुद से यहाँ पे न्यूक्लियर फोर्सेस के ज़रिए इकट्ठे हुए हैं, बाइंड हुए हैं। और इसकी शेप देखने में हमें इस तरह की लग रही है जैसे एक स्फेरिकल या सर्कुलर शेप है, ठीक है। तो ये हमारा बेसिक स्फेरिकल शेप होती है न्यूक्लियाई की, जो कि हम जनरली एज्यूम करते हैं, ठीक है। लेकिन आपका जो न्यूक्लियस है वो इस शेप से डेविएट भी कर सकता है, वो एलिप्टिकल शेप भी बना सकता है। और वो एलिप्स जो है वो दो तरह से हो सकता है, यानी वो लंबाई के रुख एलोंगेटेड भी हो सकता है, यानी इस तरफ को भी, अ, हो सकता है लेंथ वाइज भी, और इस डायरेक्शन में भी वो डेविएट कर सकता है। तो ये अगर वो फ्लैट होता है इस डायरेक्शन में, एक्स की डायरेक्शन में तब भी, और वाई की डायरेक्शन में लेंथ वाइज भी उसकी शेप में डेविएशन आ सकती है।
A quadrupolar nuclear is one that has quantum spin number greater than one by two. अब एक और हिंट है कि हमारे पास वो न्यूक्लियाई जिनके लिए स्पिन क्वांटम नंबर या जो स्पिन हमने न्यूक्लियर स्पिन को डिस्कस किया था, आई जो हमारे पास पैरामीटर होता है, आई की वैल्यू अगर वन बाई टू से ज़्यादा हो, यानी नेट स्पिन न्यूक्लियस की अगर वन बाई टू से ज़्यादा हो तो उसके अंदर क्वाड्रोपोल एग्जिस्ट करता है, यानी वन बाई टू से ज़्यादा स्पिन होगी तो न्यूक्लियस जो है उसकी शेप स्फेरिकल नहीं रहेगी। Such nuclei have a low symmetry than spin half nuclei. तो जो स्पिन हाफ न्यूक्लियाई होते हैं, यानी ऐसे न्यूक्लियस जिनकी टोटल स्पिन वन बाई टू बनती है, वो ज़्यादा सिमेट्रिकल होते हैं। सिमेट्रिकल का मतलब बिल्कुल वो सर्कुलर शेप में या स्फेरिकल शेप में होते हैं, और जब स्पिन आपकी हाफ से ज़्यादा होती है उस वक्त आपका जो न्यूक्लियस है वो स्फेरिकल शेप से डेविएट करता है। तो जैसे स्फेरिकल शेप से वो डेविएट करेगा उसी वक्त वहाँ पे जो है वो Quadrupole Moment अराइज होगा। Spin half particles have zero quadrupole moment and have spherical shape. तो जो पार्टिकल्स या जो न्यूक्लियाई स्पिन हाफ होंगे, मतलब जिनकी स्पिन वन बाई टू होगी, वो, अ, उनके लिए Quadrupole Moment की वैल्यू ज़ीरो होगी, और डेफिनेटली जब Quadrupole Moment ज़ीरो होगा तो उनकी जो शेप है वो भी स्फेरिकल होगी। Now we shall calculate a formula for Quadrupole Moment. उसके लिए कंसिडर करें कि हमारे पास एक न्यूक्लियस है जिसकी चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो कम्प्लीटली सिमेट्रिक नहीं है। सिमेट्रिक का मतलब होता है कि, अ, हर जगह पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। सो लेट्स कंसिडर कि हमारे पास जो चार्ज है न्यूक्लियस का वो पॉइंट ए पे पड़ा हुआ है रादर देन इट्स सेंटर, यानी सेंटर पे यहाँ पे नहीं है बल्कि यहाँ से डेविएट कर गया है, इस शेप से हट के इस पॉइंट ए पे जो है उसका चार्ज मौजूद है। ठीक है, सो ए हमारे पास वो पॉइंट है जहाँ पे हमारा नेट चार्ज मौजूद है और ओ हमारे पास उस न्यूक्लियस का सेंटर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास ए से लेकर पॉइंट पी, यानी हम इस पॉइंट पे चेक करना चाह रहे हैं कि इसका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू जो है वो हम कैलकुलेट करना चाह रहे हैं, और उस पोटेंशियल की वैल्यू से फिर हम Quadrupole Moment का फार्मूला ड्राइव करेंगे। सो ए से लेकर पी तक का जो डिस्टेंस है इसको हमने are not से रिप्रेजेंट किया है, और सेंटर से लेकर इस ए तक का जो डिस्टेंस है that is R. So take a point P outside the nucleus at a distance R from center. Center से लेकर इस पॉइंट तक का जो फासला है उसको हमने कैपिटल आर से रिप्रेजेंट किया है। The electric potential at P due to charge plus Q at A is given by. अब सबसे पहले मैंने कहा हम ये करेंगे कि इस चार्ज की वजह से इस पॉइंट पी पे जो, अ, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है उस वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे और उसमें से फिर हम जो है वो Quadrupole Moment का फार्मूला ड्राइव करेंगे। सो लेट्स कंसीडर कि यहाँ पे जो चार्ज पड़ा हुआ है वो प्लस क्यू है, तो हमें पता है कि पोटेंशियल जो है वो one over four pi epsilon naught Q by R के इक्वल होता है। और चूँकि हमने इस डिस्टेंस को आर क्या होता है, जहाँ पे चार्ज पड़ा हुआ है वहाँ से लेकर उस पॉइंट तक का फासला जिस पॉइंट पे हम पोटेंशियल की वैल्यू कैलकुलेट करना चाहते हैं, तो हमने इस डिस्टेंस को are not से रिप्रेजेंट किया है।
तो ये हमारे पास हो जाएगा one over four pi epsilon naught Q over R naught. अब are not की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम ये ट्राइंगल यूज़ करेंगे ओ ए पी। अब अगर तो ये राइट एंगल ट्राइंगल होती तो वहाँ पे हम लोग पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं, यानी ये हमारे पास हाइपोटेनस होता अगर ये जो आपका ए पॉइंट है ये समवट अलोंग वाई एक्सिस होता, उस वक्त वो राइट एंगल ट्राइंगल बन रही होती और हम जो पाइथागोरस थ्योरम है C square equals A square plus B square या हाइपोटेनियस स्क्वायर जो है वो base square plus altitude square के बराबर होता है, वो हम सिर्फ और सिर्फ जो राइट एंगल ट्राइंगल है उसी पे अप्लाई कर सकते हैं। तो जहाँ पे आपकी राइट एंगल ट्राइंगल नहीं होती है वहाँ पे हम कोसाइंस लॉ का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। यानी उसी किस्म की अरेंजमेंट है are not square, जिस तरह वहाँ पे हम कहते हैं ये हाइपोटेनस है तो इसका स्क्वायर किसके बराबर है, R square plus R square, तो वही चीज़ है। Are not square किसके बराबर है, R square plus small R square, ये यहाँ से यहाँ तक कैपिटल आर है, यहाँ से यहाँ तक स्मॉल are है, प्लस एक फैक्टर यहाँ पे ऐड हो जाता है minus two R into R cos of theta. अब यहाँ पे अगर आपकी राइट एंगल ट्राइंगल हो तो थीटा की वैल्यू 90 होती है, कॉस 90 जीरो के बराबर, वहाँ पे फिर ये फैक्टर ख़त्म हो जाता है और सिंपली आपके पास इक्वेशन ये रह जाती है hypotenuse square is equal to base square plus altitude square. यानी ये उसकी एक जनरलाइज्ड फॉर्म है और इसी में से फिर हम राइट एंगल ट्राइंगल के लिए वो पाइथागोरस थ्योरम जो है वो डिड्यूस करते हैं। सो, यहाँ पे हमारे पास आर स्क्वायर हमने क्या किया, इसमें से आर स्क्वायर कॉमन लिया, यहाँ से कॉमन लिया तो वन बच गया और यहाँ पे एक आर प्रेजेंट था, एक आर नहीं था तो एक आर से हमने डिवाइड कर दिया, प्लस यहाँ पे आर स्क्वायर था तो आर कैपिटल आर नहीं था यहाँ पे तो उसके साथ हमने डिवाइड कर दिया। उसके बाद जो हमने आर स्क्वायर कॉमन लिया है इन तीनों टर्म्स में से वो स्क्वायर जो है वो स्क्वायर रूट से कैंसिल आउट हो जाएगा, वो आर यहाँ पे साइड पे आ जाएगा और ये पैरामीटर हमारे पास अंदर बच जाएगा। अब इसको हम यहाँ पे हमें वन ओवर are not की वैल्यू चाहिए तो हम इसका रेसिप्रोकल लेंगे वन ओवर are not, तो ये भी बन जाएगा वन ओवर कैपिटल आर। ये चीज़ जब बटे में नीचे जाएगी तो स्क्वायर रूट हमें पता है वन बाई टू होता है और जब बटे में नीचे जाएगा तो वो हमारे पास माइनस का वन बाई टू बच जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास वन ओवर are not की वैल्यू है और इस वैल्यू को अब हमने पुट करना है इक्वेशन नंबर वन के अंदर ताकि हम पोटेंशियल कैलकुलेट कर सकें। उससे पहले हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, यानी यही जो हमारे पास एक्सप्रेशन है यहाँ पे हमने बाइनोमियल एक्सपेंशन यूज़ की है। तो ये हमारे पास कंसीडर करें ये वन है और ये हमारे पास प्लस नेक्स्ट टर्म है, तो यहाँ पे बाइनोमियल एक्सपेंशन से जब हम इसको एक्सपेंड करेंगे तो वन प्लस हमें पता है कि पावर जो है वो यहाँ पे आ जाती होती है, वन प्लस एक्स की पावर अगर एन है तो उसको हम लिखते हैं वन प्लस एन एक्स और उसके बाद N into N minus one और फिर एक्स का स्क्वायर होता है वो टू फैक्टोरियल, और इस तरह पूरी सीरीज़ आपकी चलती है, इससे आप फेमिलियर हैं। सो यहाँ पे वन और ये पावर यहाँ पे आ जाएगी, माइनस वन बाई टू अंदर वाली term as it is. Next term किस तरह से आती है, ये जो पावर है पावर में से एक कम कर देते हैं थ्री बाई टू, एक्स वाली जो टर्म होती है इसका स्क्वायर ले लेते हैं, इधर आ जाता है टू फैक्टोरियल, प्लस आगे किस तरह से टर्म आती है एन, एन माइनस वन, फिर एन माइनस टू, इसका क्यूब ले लेंगे और नीचे थ्री का फैक्टोरियल, इस तरह आगे से आगे आपकी सीरीज चलती रहती है। सो, यहाँ पे हमने जस्ट सेकेंड टर्म तक इसको कंसीडर किया है, हायर टर्म्स को हमने निगलेक्ट कर दिया है क्योंकि यहाँ तक ही कंसीडर करने से हमारी जो डेरिवेशन है वो कंप्लीट हो जाएगी, यानी हमारी रिक्वायरमेंट ही यहाँ तक है। सो, यहाँ पे वन प्लस इसको हमने थोड़ा सा रीअरेंज किया है, यानी ये हमारे पास हाफ को अंदर मल्टीप्लाई कर दें आप तो टू से टू कट जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये R over R cos theta बन जाएगा plus R square over R square. अब यहाँ पे बेटे नेक्स्ट हमने ये जो स्केयर में टर्म है ना इसको एक्सपेंड किया है, यानी A plus B whole square से जब आप इसको एक्सपेंड करेंगे तो फर्स्ट टर्म ए का स्क्वायर यानी R square over R square cos square theta, फिर ये इसकी फोर पावर वाली टर्म बन जाएगी, फिर टू ए बी जब करेंगे तो वो क्यूब वाली टर्म बन जाएगी। तो हमने एक्चुअली किया क्या है कि ये सिंपली आर ओवर आर वाली टर्म है, फिर यहाँ से ये बनेगी R square over two R square, ये वाली टर्म सेकंड बनेगी। फिर यहाँ से भी हम A plus B whole square का फार्मूला लगा के एक्सपेंड करेंगे तो जो R square over R square वाली टर्म्स हैं उनको हमने कंबाइन किया है, उनके उनमें से ये चीज़ जो है वो कॉमन आ जाएगी, ठीक है। सिमिलरली जो क्यूब वाली टर्म है उसको हमने लिया है, ठीक है, और यहाँ से यानी एक यहाँ से हमें क्यूब वाली टर्म मिलेगी, फिर जब आगे A plus B whole cube वाली टर्म होगी उसको एक्सपेंड करेंगे तो हमने आर वाली टर्म्स को अलग किया है, यानी पूरी पहले एक्सपेंशन की है, ये एज it is रहा, इधर A plus B whole square का फॉर्मूला लगा के इन दोनों टर्म्स को एक्सपेंड किया, उसके बाद A plus B whole cube का फार्मूला लगा के उनको एक्सपेंड किया है, और सारी जो टर्म्स हमारे पास बची हैं उसमें से आर ओवर आर वाली टर्म अलग की, R square over R square वाली टर्म जो है उनको अलग कर लिया, R cube over R cube वाली टर्म जो है उनको हमने सेपरेट आउट कर लिया। अब यहाँ से ये जो वन ओवर are not की वैल्यू आई है इसको हमने पुट कर देना है इक्वेशन नंबर वन के अंदर, यानी जो पोटेंशियल का हमने फार्मूला लिखा था वहाँ पे हमें one over R naught required था, तो वन ओवर are not की जो वैल्यू है इसको हम उस इक्वेशन में पुट कर देंगे। अब यहाँ से Q over four pi epsilon naught और ये जो वन ओवर आर कॉमन था ये यहाँ पे इसके साथ डिनोमिनेटर में आ गया, अंदर ये वाला सारा फैक्टर जो है वो प्रेजेंट है। तो हमने Q over four pi epsilon naught R जो है उसको मल्टीप्लाई कर दिया है सारी टर्म्स के साथ, इसके साथ भी, इसके साथ भी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आर स्क्वायर बन जाएगा, इसके साथ भी मल्टीप्लाई करेंगे ये आर क्यूब और R four and so on.
अब यहाँ पे अगर आप गौर करें तो फर्स्ट टर्म जो है यानी Q over four pi epsilon naught R, ये हमारे पास पोटेंशियल की वैल्यू है due to single point charge, यानी एक पॉइंट चार्ज के लिए जब हम पोटेंशियल कैलकुलेट करते हैं तो वो Q over four pi epsilon naught R के इक्वल होता है। अब ये जो आर है ये डिस्टेंस होता है पॉइंट्स, उस पॉइंट से लेकर जहाँ पे आप पोटेंशियल कैलकुलेट कर रहे हैं चार्ज तक का डिस्टेंस। तो फर्स्ट टर्म अगर हम देखें तो ये हमारे पास इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल है ड्यू टू सिंगल चार्ज, और ये जो चार्ज है यहाँ पे इसको हम कहते हैं मोनोपोल मोमेंट। मोनोपोल का मतलब सिर्फ एक सिंगल चार्ज, एक पॉइंट चार्ज वहाँ पे प्रेजेंट है। तो here the first term is potential due to dipole and, uh, due to monopole, due to point charge basically यहाँ पे आएगा। मोनोपोल या एक सिंगल चार्ज का पोटेंशियल है, और क्यू के जो कॉफिशिएंट है one over four pi E naught R is the monopole moment, इसको हम मोनोपोल मोमेंट का नाम देते हैं। इसी तरह जो सेकंड टर्म है ये हमारे पास है potential due to dipole. Dipole की के लिए जब आप इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो वो Q R cos theta over four pi epsilon naught R square के बराबर होता है। और यहाँ पे क्यू आर कॉस थीटा के जो कॉफिशिएंट्स हैं one over four pi epsilon naught R square, ये हमारे पास है डायपोल मोमेंट, यानी ये डायपोल मोमेंट की वैल्यू है। Similarly the third term is potential due to quadrupole, ठीक है, इसी तरह थर्ड टर्म जो है वो क्वाड्रोपोल का पोटेंशियल है और उसमें जो Q R square into three cos square theta minus one over two जो है one over four pi E naught R cube का coefficient is called quadrupole moment. यानी बेसिकली हम यहाँ से आइडिया ले रहे हैं, यानी हमें Quadrupole Moment की वैल्यू अब तक नहीं पता, लेकिन हमने क्या देखा कि यहाँ पे फर्स्ट टर्म जो है ये है एक सिंगल चार्ज का पोटेंशियल, और इसमें से अगर four pi epsilon naught into R को आप अलग कर दें तो पीछे जो क्यू बनता है ये मोनोपोल मोमेंट है, ठीक है। जब यानी जब एक सिंगल चार्ज है तो उसकी जो स्ट्रेंथ है वो क्यू ही है, उसमें, अ, उसका जब आप मोमेंट कैलकुलेट करेंगे तो डिस्टेंस का पैरामीटर उसमें नहीं आएगा क्योंकि एक ही चार्ज जो है वो पड़ा हुआ है। इसी तरह हमने देखा कि ये जो टर्म है ये पोटेंशियल है ड्यू टू डाइपोल, यानी एक डाइपोल के लिए जब हम इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल का फार्मूला कैलकुलेट करते हैं तो ये आता है। इसमें से भी अगर आप four pi E naught R square को निकाल दें, यानी फोर पाई एप्सिलॉन not और नीचे जो आर स्क्वायर है इसको निकाल दें, तो पीछे जो क्यू आर कॉस थीटा बचता है ये हमारे पास है डाइपोल मोमेंट, यानी ये बेसिकली डाइपोल मोमेंट का formula Q R cos theta है, जनरल फार्मूला ये है। अगेन जब थीटा की वैल्यू आप 90 पुट कर देते हैं तो उस केस में, सॉरी, थीटा की वैल्यू 0 पुट करेंगे तो वो आपके पास, अ, कॉस 0 1 के इक्वल आ जाएगा, और उस वक्त आपका जो डाइपोल मोमेंट है वो क्या रह जाता है कि it is the product of charge and the distance between the charges, यानी दो चार्जेस के दरमियान डिस्टेंस और किसी एक चार्ज की मैग्नीट्यूड क्यू डी, आपने पढ़ा होगा कि डाइपोल मोमेंट जो वो क्यू डी के या क्यू आर के बराबर है। उसका भी general formula Q R cos theta है और एक स्पेशल केस है जहाँ पे वो रिड्यूस होके क्यू आर रह जाता है।
सो ये एक सिंगल चार्ज का पोटेंशियल और क्यू जो है वो इसका मोनोपोल मोमेंट, ये एक डायपोल का पोटेंशियल और क्यू आर कॉस थीटा जो है वो इसका डायपोल मोमेंट। और इसी पैटर्न पे अगर हम चलें तो ये हमारे पास है पोटेंशियल ड्यू टू क्वाड्रोपोल, और इसमें four pi E naught R cube को अगर आप अलग कर दें तो पीछे जो टर्म बचेगी Q R square into three cos square theta minus one over two, ये हमारे पास होगा Quadrupole Moment, यानी ये मोनो एक सिंगल चार्ज का पोटेंशियल है और क्यू मोनोपोल मोमेंट, ये डायपोल का पोटेंशियल है और Q R cos theta dipole moment. इसी तरह ये क्वाड्रोपोल का पोटेंशियल है और Q R square into three cos square theta minus one over two जो है ये Quadrupole Moment कहलाएगा। सो यहाँ पे हमारे पास क्यू जो है यानी Quadrupole Moment which it is Q R square into three cos square theta minus one over two. अब अगर हम एज्यूम करें कि हमारा जो Quadrupole Moment हम कैलकुलेट कर रहे हैं वो इन द जी डायरेक्शन है, यानी जी की डायरेक्शन में हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं, तो वहाँ पे हम लोग कॉस थीटा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं by dividing base with hypotenuse, यानी बेस को हाइपोटेनस से डिवाइड करके आप जो है वो कॉस थीटा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। सो यहाँ पे कॉस थीटा जो है वो जी बाय आर के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा की जगह पे हमने जी बाय आर का होल स्क्वायर पुट कर दिया। इसको जब हम एक्सपैंड करेंगे तो three, uh, z square over R square, ये इसका स्क्वायर एक्सपैंड करने से z square over R square आया, और ये जो टर्म आर स्क्वायर थी इसको हमने अंदर मल्टीप्लाई करवा दिया इसके साथ भी और माइनस वन के साथ भी। तो यहाँ आर स्क्वायर से आर स्क्वायर जो है वो कैंसिल आउट हो गया, three z square minus R square over two. तो ये हमारे पास जनरल फार्मूला आ गया Quadrupole Moment कैलकुलेट करने के लिए, यानी इसकी मदद से हम किसी भी न्यूक्लियस के लिए Quadrupole Moment कैलकुलेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमने बात की थी कि क्यू, अ, जो आपके पास न्यूक्लियस है वो दो तरह से डेवी-, जो है वो डेविएशन शो कर सकता है, यानी लेंथ वाइज भी उसकी शेप फ्लैट हो सकती है और विड्थ वाइज भी उसकी जो शेप है वो फ्लैट हो सकती है। सो, अगर हम क्यू कैलकुलेट करते हैं और क्यू की वैल्यू हमारे पास आती है positive, if Q is positive the shape of nucleus is prolate elliptical. ये भी इलिप्स है, ये भी इलिप्स है, लेकिन ये लेंथ वाइज स्ट्रेच हुई हुई है तो इसको, इस शेप को हम प्रोलेट का नाम देते हैं। इसी तरह अगर क्यू की वैल्यू हमारे पास नेगेटिव आती है तो उस वक्त जो न्यूक्लियस की शेप होती है दैट इज ऑब्लेट इलिप्टिकल, यानी है ये भी इलिप्स ही, लेकिन ये चूँकि, अ, विड्थ वाइज एक्सपैंड की हुई है तो इसको हम कहेंगे ये ऑब्लेट शेप है। यानी प्रोलेट और ऑब्लेट ये दोनों जो हैं ये इलिप्स की ही टाइप्स हैं। अगर इलिप्स आपकी लेंथ वाइज है तो ये आपके पास प्रोलेट शेप कहलाएगी, और अगर वो विड्थ वाइज है तो ये आपकी ऑब्लेट शेप कहलाएगी। सो, अगर क्यू की वैल्यू पॉजिटिव आती है तो हमें ये पता चलता है कि न्यूक्लियस आपका प्रोलेट शेप का है, और अगर इसकी वैल्यू नेगेटिव आती है that means Q आपका जो न्यूक्लियस है वो ऑब्लेट शेप का है।